बड़ी खबर आपको बता दें, पोलैंड से यूक्रेन पहुंचे pm modi 10 घंटे की ट्रेन यात्रा कर कीव पहुंचे। pm modi और ज़ेलेंस्की की चौथी मुलाकात होने वाली है। कीव स्टेशन पर pm modi का ग्रैंड वेलकम होता है। पीएम narendra modi पोलैंड से यूक्रेन की राजधानी कीव के लिए कल रात करीब 9 बजे रवाना हो गए थे। आज यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात करने वाले।
भारत के बारे में बात ये कही जा रही है कि Bharat is walking on a tight diplomatic rope के ऊपर चल रहा है और जिसमें ये आप कह सकते हैं कि narendra modi साहब जो हैं, he is one of the rare international leaders जो यूक्रेन भी जा सकते हैं और रशिया भी जा सकते
pm modi का क्योंकि दौरा है और इसी बीच रूस ने लिया है बड़ा फैसला। आज यूक्रेन पर कोई हमला नहीं करेगा रूस, आज यूक्रेन पर मिसाइल अटैक नहीं किया जाएगा।
बल्कि मैं अभी थोड़ी देर पहले अपने दोस्तों के साथ डिस्कस कर रहा था कि मैं समझता हूं कि मोदी साहब और पुतिन very strong.
आज यहाँ पे आया हूँ, ये हमारे prime minister narendra modi ji यहाँ पर आए हैं। मैं उन्हें, उन्हें, उनके, उनके, आ, उनको प्राउड, उन्होंने हमें प्राउड करवाया है कि proud to be Indian and, uh, मैं और यहाँ एक्साइटेड हूँ बहुत देखने के लिए। और ये जो मीटिंग है आज की, जैसे हमारे narendra modi ji की जो फर्स्ट डे से हमारा एम जो था उनका वॉर को स्टॉप करवाना है, और मैं अगर मैं ये चांस अभी मुझे मिला तो मैं इसी, इसी टॉपिक पे बात करूँगा।
बुनियादी तौर पे अपने कौमी इक्तिसादी मफादात को देखते हुए भारत के साथ ताल्लुकात को मुसलसल आगे बढ़ा रहे हैं।
हैं। पाकिस्तान को तो मैंने कभी बात करते भी नहीं देखा हुआ इस हवाले से कि पाकिस्तान की लीडरशिप ने दुनिया किसी मुल्क से कभी इस तरह कनेक्शन जोड़ने की कोशिश भी नहीं की।
दुनिया में जो इस वक्त जंगें चल रही हैं, अगर उन जंगों के ख़िलाफ़ वर्बली और प्रैक्टिकली कोई लीडर दुनिया के कंट्रीज़ के विजिट्स करता हुआ नज़र आ।
हेलो जय हिंद दोस्तों, sp news 91 में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों प्रधानमंत्री narendra modi जी का पोल-, पोलैंड दौरा, जिसमें पोलैंड में कर 43 सालों में कोई pehli Baar भारतीय पीएम जो है पोलैंड गया है और वहां पर इनका एक बहुत ही भव्य स्वागत किया गया, रेड कारपेट से चटाई से उनका स्वागत किया गया और बहुत ही भव्य तरीके से वहां पर जो इंडियन लोग थे उन्होंने भी बहुत ज़्यादा सम्मान किया। अब वो जो हैं वो रूस और यूक्रेन के लिए निकल चुके हैं और वो यूक्रेन एक कीवी होटल में पहुंच चुके हैं। अब जो यूक्रेन में भारतवासी रह रहे हैं उनका कहना यह है कि सबसे पहले अगर हमें मौका मिला तो मोदी जी से हम यही बात करेंगे कि किसी भी तरीके से इस वॉर को रुकवा दिया जाए। हालांकि रूस ने ये घोषणा कर दी है कि इतना मोदी जी यहाँ पर रहेंगे, इतना कोई भी एक भी बम नहीं छुड़ाया जाएगा रूस की तरफ से। तो यानी कि रूस ने कहीं ना कहीं जो है अपना वॉर को है, अ, विराम दे दिया है और ये एक बहुत ही बड़ी बात है। पीएम narendra modi जी एक वर्ल्ड लीडर के, अ, तौर पर जाने जाते हैं, आप सभी को पता ही है। अब इ-, अब वहाँ पर जाकर क्या बातें होती हैं, क्या म-, अ, मीटिंग होती है narendra modi जी की, वो अगली वीडियो में हम आपको ज़रूर बताएंगे। अभी फ़िलहाल pakistani media क्या चर्चा कर रहा है, तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
narendra modi पहुंचे रशिया और उन्होंने कहा जी कि ब्लडी क्रिमिनल से मुलाकात कर रहे हैं narendra modi।
ये वर्ड बोले गए थे कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी का लीडर वर्ल्ड की दुनिया की सबसे ब्लडी जो क्रिमिनल है उससे जफ्फी लगा रहा है। ये ज़ेलेंस्की के वर्ड है, ठीक है जी। अच्छा, वैसे अगर इसको थोड़ा डाइसेक्ट किया जाए कि ज़ेलेंस्की का ये कहना कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, ठीक है, मिल रही है, जो वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी का जो लीडर है वो हग कर रहा है, दुनिया के सबसे बड़े ब्लडी क्रिमिनल से हग कर रहा है, and there was no response from India. ये कोई आसान बात नहीं थी, ठीक है। वो ज़ेलेंस्की जिसको पूरे के पूरे वेस्ट की सपोर्ट हासिल हो, ठीक है जी। सो इंडिया ये समझता है कि कोई बात नहीं है, this is not a moment to respond to Zelensky. Zelensky को रिस्पॉन्ड करने का ये मोमेंट नहीं है। अगर हमने ज़ेलेंस्की को रिस्पॉन्ड कर दिया तो ज़ेलेंस्की का कद काठ थोड़ा और बड़ा हो जाएगा। सो इंडिया ने उस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं किया, लेकिन ये बात तो माननी पड़ेगी, तो it's tight diplomatic rope. India पूरी कोशिश करेगा अपने ताल्लुकात को बैलेंस करने की। अम, और ये जो इंडिया की मशहूर नॉन अलाइनमेंट अप्रोच है जियो पॉलिटिक्स में, अभी तक तो इंडिया को इसने बहुत फ़ायदे दिए हैं। मैं I wish कि पाकिस्तान नॉन अलाइंड रहता तो आज हम भी ना लड़ रहे होते, ना झगड़ रहे होते, ना कुछ कर रहे होते। मैं एक इंडिया की इस बात को लिंक करूंगा एक अमेरिकन पॉलिटिक्स के साथ भी, और ये इंडिविजुअल को भी फिट आती है। वो कैसे कि जब भी आप ज़िंदगी में एक नई मंजिल स्टार्ट करते हैं, इंडिया और पाकिस्तान ने 1947 में अपनी नई मंजिलों का आगाज़ किया। पाकिस्तान शुरू में ही जंगों में पड़ गया, 48, 65, 71, cold war, Afghanistan war, Kargil war, war and terror, मतलब जंगें ही तो हैं। अब तो पाकिस्तान में कई लोग तंज करते हैं पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर कि एक जंग का सवाल है बाबा, एक जंग, मतलब ये कि अगर एक जंग करेंगे तो पाकिस्तान के हालात दोबारा बेहतर हो जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन उसमें जानी माली नुकसान और सारा कुछ होता है। लेकिन इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने किसी जंग का हिस्सा नहीं बना, नॉन अलाइंड अप्रोच रही, अपने आप को उसने मशहूर कर, the word non aligned alignment जो है that is tagged with India, India के साथ टैग हो गया हुआ। लोग कहते हैं हाँ जी वो टैग, वो they are they are like this. So ये जो चीज़ है कि आज जो जुमे को वो पहुंच रहे हैं, ठीक है, वो कह रहे हैं कि जी हम तो नॉन अलाइंड। और मैं एक बात बताऊं, मैं आपको पहले बता सकता हूं कि narendra modi का क्या मैसेज होगा। narendra modi ये बात करेगा कि देखो हम नॉन अलाइनमेंट के बिलीवर हैं, हम अमन जंग के ख़िलाफ़ हैं, रशिया के बारे में भी कोई बात नहीं करेंगे, ठीक है। और हाँ, जो लोग मारे गए हैं उनके हक़ में वो बात करेंगे कि जो गैर ज़रूरी ब्लड शेड है ये नहीं होना चाहिए। ठीक है जी। अ, अब ये जो चीज़ है इसको देखते हैं अ, लेकिन अ, असल में मसला ये था कि जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं ना, वो समझते हैं कि now India owes us back, ये है वो माइंडसेट। अमेरिकन्स और बहुत सारे पर्टिकुलरली अमेरिकन माइंडसेट ये है कि the India owes us back, India हमें ओ करता है, जो हम उसको दे रहे हैं स्टेटस, जो हमने इंडिया का स्टेटस उठा दिया है, India should pay us back and that paying us back is listening us to our global strategic ambitions को सुने कि हम क्या कहते हैं। चाइना पे तुम नहीं कर रहे हैं, वो तुम्हारा डायरेक्ट मसला है, ठीक है, लेकिन ऑन यूक्रेन जो है वो uh, या बाकी जो रशिया पे हमारी बात सुनी जाए। अब फॉर एग्जांपल रिसेंटली आपको याद होगा कि चाइना ने इंडियन और बहुत सारे जो बाकी ममालिक के बॉर्डर पे कोई विलेजेस बनाए हैं, लेकिन इंडियंस खामोश थे। अमेरिकन्स ने थ्रू प्राइवेट सेक्टर खबरें निकलवा के जो जोग्राफिक जो पिक्चर्स थी, मैप्स दोनों साइड के निकलवा के न्यूयॉर्क टाइम्स से स्टोरी छपवाई एंड that was basically उन्होंने इंडिया के अंदर डिबेट शुरू करवा दी। देखें न्यूयॉर्क टाइम्स जो है वो क्यों करके प्लैनेट लैब्स ऑस्ट्रेलिया या किसी और अदारे से, ठीक है, तस्वीरें लेगा, उसको क्या मिल रहा है इससे? ठीक है, न्यूयॉर्क टाइम्स बड़ी अखबार है, उसके पास ज़्यादा फंड्स हैं, मैं ये नहीं कहता, लेकिन नॉर्मली आप ऐसे करते हैं कि आप ऐसी चीज़ें बाहर लेके आते हैं जिससे आपको ये ख़दशा होता है या आप फील ये करते हैं कि इससे डिबेट ट्रिगर हो सकती है किसी मुल्क के अंदर। सो बेसिकली तो इंडिया के अंदर एक डिबेट ट्रिगर करने की कोशिश की, लेकिन वो डिबेट ट्रिगर हुई नहीं है क्योंकि सारे का सारा media is pro Modi largely, ठीक है। सोशल मीडिया भी तकरीबन ऐसे ही है, ऑपोजिशन की लंबी चौड़ी वहाँ पे एक वो जिसे कहते हैं ना आ, सुनी नहीं जाती और so that is that is where it is, ठीक है जी। सो सो ये जो अमूमन जो बहुत सारे ममालिक हैं वो ये समझते हैं कि नहीं इंडिया को जो है ना चाइना के साथ तो जो कर रहा कर रहा है, लेकिन ये जब हम आपको इतना कुछ दे रहे हैं तो बोलो। सो वो यूक्रेन के मामले में तो इंडिया, और दूसरी एक और बात है, आज दो साल से ज़्यादा अरसा हो गया इंडिया नहीं बोला, आज इंडिया बोलेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। ये तो बेसिकली narendra modi ने अपने अगले पाँच साल गुजारने हैं, तो पाँच साल गुजारने के लिए ये यूक्रेन का ट्रिप ज़रूरी था रशिया ट्रिप के बाद। देखिए narendra modi ने इस्लामाबाद लाहौर में दो घंटे गुजार के पंद्रह साल गुजार दिए हैं, ठीक है, पाकिस्तान से ताल्लुकात ठीक नहीं किए उन्होंने। उन्होंने कहा ठीक है सर ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਲ ही नहीं करनी, वो वाक़या हो गया जी, हमने आपसे बात ही नहीं करनी। तो आप एक ट्रिप से वो पाँच साल नहीं गुजार सकते। पाकिस्तान के साथ वो दो घंटे का विजिट करके पंद्रह साल ताल्लुकात को फ्रीज कर सकते हैं narendra modi। तो आपको क्या लगता है यूक्रेन पे वो सारा कुछ मान जाएंगे जो उनको कहा जाएगा? कुछ भी नहीं मानेंगे। ठीक है जी। तो इंडिया, क्योंकि एक चीज़ कही जा रही है कि इंडिया डायरेक्टली क्रिटिसाइज करे रशिया, इंडियंस नहीं करते। वो कहते हैं जी कि हम ये काम नहीं करेंगे। ठीक है जी। सो अब ये चीज़ जो है, इंडिया जब जाता है, रशिया जाता है, तो वो प्योरली डिफेंस, ऑयल, वो जो स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं उनके लिए जाता है। ठीक है जी। आ, लेकिन when it comes to Ukraine तो ये बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ, और जिसे कहते हैं मगरबी जो ममालिक है उनकी आंखों में धूल झोंकने, that's it, कि बस ठीक है मिट्टी पान गए हैं, अगर चलो यार इतने भी आ जाने तुसी खुश हो जाओ। ठीक है, क्योंकि इंडिया के बारे में कॉन्टीन्यूसली एक बात है कि इंडिया की बहुत ज़्यादा रिलायंस है रशियन मिलिट्री इक्विपमेंट के ऊपर, तो वो करना तो है। इंडिया जो है वो किसी वक्त में लार्जेस्ट आर्म्स इंपोर्टर रहा है, अब तो उसने सारी की सारी जो अपनी डिफेंस प्रोक्योरमेंट है उसको डाइवर्सिफाई कर लिया है। अ, अ, अब, अब लेकिन अभी भी बहुत सारा जो अपना देखिए, जैसे पाकिस्तान को चाइना के अलावा कोई मुंह नहीं लगाता, इंडिया।